नमस्कार दोस्तों, मैं हूँ मनोज राजगुरु और मेरे यूट्यूब चैनल में आपका एक बार फिर से स्वागत है। पहला क्वेश्चन है, भारत की विदेश नीति कौन सी है? गुटवाद, पंचशील, गुटनिरपेक्ष या लोकतांत्रिक? और इसका सही जवाब है ऑप्शन सी, गुटनिरपेक्ष की नीति। तो भारत गुटनिरपेक्षता की नीति में भरोसा रखता है, जबकि पंचशील इंडिया और चाइना के बीच में एक समझौता हुआ था उन्नीस सौ चौवन में। भारत के तात्कालिक प्रधानमंत्री पंडित नेहरू और चीन के प्रधानमंत्री झोउ लिउ के बीच। कुंचिकल जलप्रपात कहाँ पर स्थित है? और इसका सही जवाब है कर्नाटका। तो कर्नाटका के शिमोगा डिस्ट्रिक्ट में मौजूद है कुंचिकल जलप्रपात और इसकी ऊंचाई है 455 मीटर। सतपुड़ा की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? और इसका सही जवाब है ऑप्शन ए धूपगढ़। तो धूपगढ़ मध्य प्रदेश में स्थित है सतपुड़ा की सबसे ऊंची चोटी और इसकी ऊंचाई है तेरह सौ बावन मीटर, जबकि महेंद्रगिरी स्थित है उड़ीसा में और पूर्वी घाट की सबसे ऊंची चोटी है ये 1500 मीटर की एलिवेशन पे। और डोडाबेटा की बात कर लेते हैं तो तमिलनाडु में स्थित है डोडाबेटा और नीलगिरी की सबसे ऊंची चोटी है डोडाबेटा दो हज़ार छह सौ सैंतीस मीटर की हाइट पे, जबकि गुरु शिखर पर्वत है अरावली की सबसे ऊंची चोटी 1722 मीटर की एलिवेशन पर। फूलों की घाटी कहाँ पर स्थित है? और इसका सही जवाब है उत्तराखंड। तो उत्तराखंड में स्थित है फूलों की घाटी वैली ऑफ फ्लावर और यह नेशनल पार्क भी है फूलों की घाटी valley of flower national park Uttarakhand. इनमें से कौन सा प्रदेश भूटान के साथ सीमा नहीं बनाता? और इसका सही जवाब है मणिपुर। तो मणिपुर भूटान के साथ सीमा नहीं बनाता, जबकि तीन राज्य भूटान के साथ सीमा यहाँ पर बनाते हैं, अरुणाचल, पश्चिम बंगाल और सिक्किम। तुलबुल जल विद्युत परियोजना किस राज्य में स्थित है? और इसका सही जवाब है ऑप्शन ए जम्मू कश्मीर। तो जम्मू कश्मीर में झेलम नदी पर बना हुआ है तुलबुल जल विद्युत परियोजना। इनमें से कौन सा एक नदी बंदरगाह है? और इसका सही जवाब है ऑप्शन डी कलकत्ता, जबकि बाकी सभी बंदरगाह कोस्टल लाइन पर स्थित है और कलकत्ता एक इनमें से इकलौता बंदरगाह है, यह स्थित है हुगली नदी पर। शिव समुद्रम परियोजना किस राज्य में स्थित है? और इसका सही जवाब है ऑप्शन ए कर्नाटका। तो कर्नाटका के मैसूर में स्थित है स्थित है शिव समुद्रम परियोजना और यह बनी थी कावेरी नदी पर और भारत की सबसे पहली जल विद्युत परियोजना का श्रेय भी जाता है शिव समुद्रम परियोजना को और इसका निर्माण हुआ था 1902 में। भारत में सर्वाधिक हीरे किस राज्य में पाए जाते हैं? और इसका सही जवाब है मध्य प्रदेश में। तो मध्य प्रदेश भारत का सबसे बड़ा हीरा प्रोड्यूस करने वाला राज्य है और हीरे की सबसे ज़्यादा खाने पाई जाती है मध्य प्रदेश के पन्ना डिस्ट्रिक्ट में। अनुच्छेद 280 किससे संबंधित है? और इसका सही जवाब है ऑप्शन ए वित्त आयोग यानी फाइनेंस कमीशन से।
राज्यसभा को निम्नलिखित में से कौन भंग कर सकता है? और इसका सही जवाब है कोई नहीं, क्योंकि राज्यसभा है उच्च सदन और इसे भंग करना नामुमकिन है। संसद के दो सत्रों के बीच अधिकतम अवधि कितनी होती है? और इसका सही जवाब है ऑप्शन बी छह महीने। शिक्षा किस सूची का विषय है? और इसका सही जवाब है समवर्ती सूची में। तो शिक्षा कंकरेंट लिस्ट का अब ये विषय बन चुका है 1976 में बयालीसवें संविधान संशोधन के तहत, जबकि इससे पहले यह मौजूद था राज्य सूची में। राज्यसभा में कुल निर्वाचित सदस्यों की संख्या कितनी होती है? और इसका सही जवाब है ऑप्शन बी 233। तो राज्यसभा में निर्वाचित सदस्यों की संख्या है 233, जबकि 12 सदस्यों को नामांकित करते राष्ट्रपति अपनी नामांकन शक्ति द्वारा, और इस प्रकार से कुल राज्यसभा में वर्तमान सीटें हैं 245, जिनमें से 233 है इलेक्टेड मेंबर, जबकि 12 हैं नॉमिनेटेड कैंडिडेट्स। भारत में राजनीतिक शक्ति का स्रोत कौन है? और इसका सही जवाब है ऑप्शन सी जनता। तो भारत में राजनीतिक शक्ति का स्रोत है जनता, we the people of India, और भारत की कानून निर्मात्री सभा है संसद, जबकि भारत में सर्वोच्चता है संविधान की। इनमें से कौन सा अधिकार एक राजनीतिक अधिकार है? और इसका सही जवाब है ऑप्शन सी चुनाव लड़ना। कौन सा अनुच्छेद छह प्रकार की स्वतंत्रता प्रदान करता है? और इसका सही जवाब है ऑप्शन बी आर्टिकल नंबर 19। भारतीय संविधान का अनुच्छेद 19 भारत के हर एक नागरिक को छह प्रकार की स्वतंत्रताएं प्रदान करता है और ये छह प्रकार की स्वतंत्रताएं हैं: अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता, एकत्रित होने की स्वतंत्रता, संगठित होने की स्वतंत्रता, स्वतंत्रता पूर्वक घूमने फिरने का अधिकार, व्यवसाय की स्वतंत्रता और आवासीय स्वतंत्रता। संसदीय व्यवहार में शून्यकाल कब से शुरू हुआ? और इसका सही प्रश्नकाल के बाद शुरू होता है शून्यकाल और यह जनरली होता है एक घंटे की अवधि का। हालाँकि भारतीय संविधान में कहीं पे भी शून्यकाल का वर्णन नहीं मिलता। भारत में कानून निर्मात्री सभा के नाम से किसे जाना जाता है? और इसका सही जवाब है संसद यानी विधायिका। तो विधान पालिका अर्थात विधायिका जिसे हम बोलते हैं संसद, यह बनाती है भारत का कानून। इस पंचवर्षीय योजना का उद्देश्य गरीबी हटाओ था और इसका सही जवाब है ऑप्शन सी पांचवीं पंचवर्षीय योजना। नोटा विकल्प का सबसे पहले इस्तेमाल कब हुआ? और इसका सही जवाब है 2017 में। संसद के संयुक्त बैठक की अध्यक्षता कौन करता है? आपके पास ऑप्शन है यहाँ पर चार और इसका सही जवाब है ऑप्शन सी लोकसभा अध्यक्ष। तो संसद के संयुक्त सत्र की अध्यक्षता करते हैं लोकसभा अध्यक्ष, जबकि संसद के संयुक्त सत्र को बुलाते हैं राष्ट्रपति। संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत अध्यक्ष किसी सदस्य को सदन में मातृभाषा में बोलने की अनुमति प्रदान कर सकता है? और इसका सही जवाब है ऑप्शन सी अनुच्छेद 120।
एक में। इस राज्य में सबसे पहले पंचायती राज संस्थाओं को शुरू किया गया था और इसका सही जवाब है ऑप्शन डी राजस्थान। तो राजस्थान के नागौर डिस्ट्रिक्ट में 1959 में सबसे पहले पंचायती राज संस्था की शुरुआत की गई थी, जबकि पंचायती राज को कॉन्स्टिट्यूशनल स्टेटस मिला है 1993 में तिहत्तरवें संविधान संशोधन के तहत। संविधान के अनुसार भारत की कार्यपालिका की शक्तियाँ किसमें निहित है? और इसका सही जवाब है राष्ट्रपति। तो राष्ट्रपति के पास निहित होती है देश की एग्जीक्यूटिव पावर्स भारत की, जबकि इन सभी शक्तियों का प्रयोग करते हैं प्रधानमंत्री, इसलिए ये दोनों चीज़ें बिल्कुल अलग है। कार्यपालिका की शक्तियाँ निहित होती है राष्ट्रपति में, जबकि कार्यपालिका की शक्तियों का अध्यक्ष होता है प्रधानमंत्री। बुशहर के किस राजा को मुगल बादशाह औरंगज़ेब ने छत्रपति का खिताब दिया था? और इसका सही जवाब है ऑप्शन सी केहरी सिंह। तो राजा केहरी सिंह को मुगल बादशाह औरंगज़ेब ने दिया था छत्रपति का खिताब और इन्हीं शासक को जाना जाता था अजान बाहू के नाम से भी। चंबा के किस राजा ने अपनी रियासत की राजधानी भरमौर से चंबा स्थानांतरित की थी? और इसका सही जवाब है ऑप्शन सी साहिल बर्मन ने। गोरखाओं ने किस वर्ष के आसपास सिरमौर को जीत लिया था? और इसका सही जवाब है ऑप्शन ए 1803 में। और गोरखा शक्ति का नेतृत्व यहाँ पर किया था अमर सिंह थापा ने। शिमला ज़िले के हाटेश्वरी मंदिर का निर्माण किस शैली में हुआ है? और इसका सही जवाब है शिखर शैली में, जबकि मनाली का हिडिंबा देवी मंदिर बना है पैगोडा शैली में। हिमाचल के हमीरपुर ज़िले में हिंदी के प्रसिद्ध लेखक यशपाल का पैतृक गाँव कौन सा है? और इसका सही जवाब है ऑप्शन ए रंगस। ब्रिटिश सरकार से सनद प्राप्त करने वाली अंतिम ठकुराई कौन सी थी? ऑप्शन ए कुठार, कुमार सेन, दरकोटी या फिर थरोच। और इसका सही जवाब है ऑप्शन डी थरोच। 1960 ईस्वी में किन्नौर ज़िले को गठित करने के लिए महासू ज़िले की चीनी तहसील के अलावा रामपुर तहसील के कितने गाँव स्थानांतरित कर दिए गए थे? और इसका सही जवाब है ऑप्शन ए चौदह गाँव। हिमाचल प्रदेश में बंधुआ मजदूर प्रणाली उन्मूलन अधिनियम कब पास हुआ? और इसका सही जवाब है ऑप्शन बी 1976 में। चंबा के राजा मेरू बर्मन के दरबार से जुड़े किस कारीगर ने भरमौर और छतराड़ी मंदिरों में अष्टधातु की मूर्तियाँ बनाई थी? और इसका सही जवाब है ऑप्शन ए गुग्गा। तो ये क्वेश्चन काफी बार पूछा जाता है कि गुग्गा किस रियासत से संबंध रखते थे, और इसका आंसर है चंबा। और चंबा के राजा मेरू बर्मन के दौरान हुआ करते थे एक प्रसिद्ध कारीगर जिनका नाम था गुग्गा। किस सुल्तान को लाखबख्श के नाम से जाना जाता है? और इसका सही जवाब है कुतुबुद्दीन ऐबक को। तो कुतुबुद्दीन ऐबक को हम जानते हैं लाखबख्श के नाम से। दुनिया का सबसे शुष्क रेगिस्तान कौन सा है? और इसका सही जवाब है ऑप्शन सी अटाकामा, जो कि स्थित है पेरू में। अगला और बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न, हुलिया और दाग प्रथा की शुरुआत किसने की थी? और इसका सही जवाब है ऑप्शन बी अलाउद्दीन खिलजी। तो अलाउद्दीन खिलजी ने सबसे पहले हुलिया लिखने की प्रथा और दा, घोड़ा दागने की प्रथा की शुरुआत की थी। साथ ही साथ अलाउद्दीन खिलजी को जाना जाता है सैन्य सुधार और मूल्य नियंत्रण प्रणाली के लिए भी। तो इसने सर्वप्रथम परमानेंट सेना रखी थी और उन्हें नगद वेतन देने की प्रथा की भी शुरुआत की थी अलाउद्दीन खिलजी ने। साथ ही साथ गुप्तचर व्यवस्था की शुरुआत का श्रेय भी जाता है अलाउद्दीन खिलजी को। एशिया का मरीज किसे कहा जाता है? और इसका सही जवाब है ऑप्शन ए, चीन। तो चीन को बोला जाता है एशिया का मरीज, जबकि यूरोप के मरीज के नाम से जाना जाता है तुर्की। पहला नामक पुस्तक की रचना किसने की? और इसका सही जवाब है ऑप्शन सी, इब्न बतूता। तो इब्न बतूता जो कि एक मोरक्को यात्री था और इब्न बतूता भारत आया था 1333 में मोहम्मद बिन तुगलक के शासनकाल के दौरान। मराठा साम्राज्य के दौरान पेशवा का पद किसके समान हुआ करता था? और इसका सही जवाब है ऑप्शन सी, प्रधानमंत्री के बराबर। भारत का मैनचेस्टर किसे कहा जाता है? इसका सही जवाब है ऑप्शन सी, अहमदाबाद, जबकि कानपुर को बोला जाता है उत्तर भारत का मैनचेस्टर। चक्रवात में वायु का प्रभाव किस दिशा में होता है? और इसका सही जवाब है बाहर से अंदर। तो चक्रवात यानी साइक्लोन में हवा का प्रभाव होता है बाहर से अंदर, अर्थात वायु का दबाव बाहर ज़्यादा होता है जबकि अंदर होता है वायु का दबाव कम। और ठीक इसके उल्टे प्रतिचक्रवात यानी एंटी साइक्लोन में वायु का प्रवाह होता है अंदर से बाहर की तरफ। नर्मदा नदी कहाँ पर गिरती है? और इसका सही जवाब है ऑप्शन सी, खंबात की खाड़ी में। तो नर्मदा और तापी दो ऐसी नदियां जो रिफ्ट घाटी से होकर बहती है और इनके बहाव की दिशा है पूरब से पश्चिम की तरफ। भारत का शेक्सपियर किसे कहा जाता है? और इसका सही जवाब है ऑप्शन ए, कालिदास। तो कालिदास को बोला जाता है भारत का शेक्सपियर, जबकि आमिर खुसरो को जाना जाता है तोताए हिंद के नाम से। नाजी सेना का संबंध किस देश से था? और इसका सही जवाब है ऑप्शन सी, जर्मनी। तो जर्मनी के राष्ट्रपति हिटलर ने गठन किया था नाजी सेना का और द्वितीय विश्व युद्ध में काफी ज्यादा नरसंहार किया था इस सेना ने। आगरा का किला किस शासक ने बनवाया था? और इसका सही जवाब है ऑप्शन बी, अकबर ने। तो क्षुद्र ग्रह यानी एस्टेरॉइड्स किन दो ग्रहों के बीच में पाए जाते हैं? और इसका सही जवाब है मंगल और बृहस्पति के बीच में। तो मंगल और बृहस्पति के बीच में पाए जाते हैं क्षुद्र ग्रह यानी एस्टेरॉइड्स, और एस्टेरॉइड्स करते हैं अलग आंतरिक ग्रहों को बाहरी ग्रहों से।